हेलो दोस्तों, आपके अपने YouTube channel Pardesi flight पर आप सभी का welcome है। दोस्तों, अगर आप Saudi Arab, Oman, Dubai, Qatar, Bahrain और कुवैत की फ्लाइट से संबंधित, वीजा से संबंधित, पासपोर्ट से संबंधित, टिकट से संबंधित, इसके अलावा कोरोना काल में यात्रा को लेकर नए नियम क्या हैं, क्वारंटीन को लेकर नए नियम क्या है, इसकी सही और सटीक जानकारी चाहते हैं तो अभी आप Pardesi Flight यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लें और हाँ, नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकन का बटन जरूर दबाएं। तो सबसे पहले दोस्तों बात करते हैं वैक्सीन को लेकर जो खबर आई है, कोवैक्सीन को लेकर अहम खबर आई है। कोवैक्सीन को आने वाले चार से छह हफ्तों में WHO अपनी लिस्ट में शामिल कर लेगा, ऐसा कहना है भारत बायोटेक का। भारत बायोटेक जो कोवैक्सीन इंडिया में बनाता है, उन्होंने कहा है कि सारे डॉक्यूमेंट्स दे दिए गए हैं, सारी प्रक्रिया पूरी हो चुकी है, लगभग लगभग मान्यता मिलने वाली है। चार से छह हफ्तों में WHO इसको अपनी अप्रूव्ड लिस्ट में शामिल कर लेगा। उसके बाद उन लोगों को आसानियां होंगी जो लोग विदेश यात्रा करना चाहते हैं, आने वाले दिनों में जाएंगे, जिन्होंने कोवैक्सीन लगवा रखी है या आने वाले दिनों में लगवाएंगे। तो ये भारत बायोटेक की तरफ से जानकारी दी गई है कि कोवैक्सीन को WHO अपनी लिस्ट में शामिल करने वाला है। तो ये उन सारे लोगों के लिए राहत भरी खबर है, अच्छी खबर है जिन्होंने कोवैक्सीन लगवा रखी है और जिनको विदेश यात्रा में दिक्कतों का सामना करना पड़ रहा है इस समय, क्योंकि आप सबको पता है अभी इंडिया में कोविशील्ड लगवाने वालों को ही विदेश यात्रा में क्वारंटीन को लेकर छूट दी जा रही है, क्योंकि कोविशील्ड जो कि लंदन की ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी एस्ट्राजेनेका के नाम से बनाती है, वो भारत में कोविशील्ड के नाम से जानी जाती है, जिसको दुनिया भर के देशों ने मान्यता दे रखी है। अब दोस्तों बात करते हैं इंडिया से सऊदी अरब फ्लाइट को लेकर। तो आप सबको पता है कि पिछले डेढ़ साल से इंडिया से सऊदी अरब की फ्लाइट बंद चल रही है। इस दरमियान कई बार इंडिया और सऊदी अरब के बीच में बातचीत हुई, लेकिन उस बातचीत का कोई नतीजा नहीं निकला। लेकिन पिछले एक हफ्तों से जिस तरीके से भारत ने कोशिशें तेज कर दी है, बहुत ही हाई लेवल की मीटिंग हो रही है, उसको देखकर ऐसा लगता है कि कुछ ना कुछ रंग लाने वाला है। ये जो मीटिंग अब हो रही है, ये जो कोशिशें अब तेज हुई है ज्योतिरादित्य सिंधिया के आने के बाद, इसके अलावा विदेश मंत्रालय ने जो लगातार अपनी कोशिशें तेज कर दी है, बहुत ही हाई लेवल की मीटिंगें हो रही है, उसको देखकर लगता है कि कुछ ना कुछ नतीजा हज के बाद आने वाला है। बहरहाल दोस्तों, अगर आप सऊदी अरब जाना चाहते हैं तो अभी कई सारे रास्ते हैं जो वाया होकर आप जा सकते हैं, चौदह दिन क्वारंटीन होकर जा सकते हैं। आप पहले दुबई का रास्ते का इस्तेमाल कर रहे थे जो बंद हुआ, ओमान के रास्ते का इस्तेमाल कर रहे थे वो भी बंद हुआ, नेपाल के रास्ते का इस्तेमाल कर रहे थे वो भी बंद हुआ, और कई सारे रास्ते बंद हुए। ऐसे में ये सवाल उठता है कि किस रास्ते से जाएं जो सेफ रहेगा, सुरक्षित रहेगा, जहां फ्लाइट बंद होने की संभावनाएं कम हो। हालांकि आज की तारीख में लोग उज्बेकिस्तान से भी जा रहे हैं, तजाकिस्तान से भी जा रहे हैं, आर्मीनिया से भी जा रहे हैं, रूस से भी जा रहे हैं, तंजानिया से भी जा रहे हैं, सर्बिया से भी जा रहे हैं। काफी बड़ी संख्या में भारतीय इन रास्तों का इस्तेमाल कर रहे हैं। इसके अलावा दोस्तों पंद्रह जुलाई से मालदीव का रास्ता भी खुलने जा रहा है, तो आप मालदीव से भी सऊदी अरब जा सकते हैं पंद्रह जुलाई से।
ये आ, खुलने जा रहा है। ये एक और रास्ता जो बंद हो चुका था इधर बीच में, तो 15 जुलाई से ये दोबारा खुलने जा रहा है। लेकिन अगर हम सर्बिया की दोस्तों बात करें तो इस समय सर्बिया में बड़ी संख्या में भारतीय पहुंच रहे हैं। बड़ी संख्या में सर्बिया के जरिए लोग सऊदी अरब जा रहे हैं और देशों की यात्रा कर रहे हैं, वो न्यूजीलैंड भी जा रहे हैं। जिन जिन देशों पर पाबंदियां हैं उन देशों में जाने के लिए लोग इस समय सर्बिया का भी बहुत ज्यादा इस्तेमाल कर रहे हैं। इसको लेकर सर्बिया में आम लोगों का कहना है, जो वहां के नागरिक हैं उनका कहना है, वो लोग सोशल मीडिया पे कह रहे हैं कि इंडिया से फ्लाइट को रोका जाए, इंडिया से आने वाले लोगों को रोका जाए, क्योंकि इनसे कोरोना वायरस फैलने का खतरा है। नागरिकों की इस तरह की मांग के बाद और मीडिया में इस तरह की रिपोर्टिंग के बाद कि भारतीयों के आने से कोरोना वायरस फैलने का खतरा है, सर्बिया के राष्ट्रपति अलेक्जेंडर वुचिच ने बयान दिया है कि इसमें किसी भी तरह की घबराने की कोई ज़रूरत नहीं है, क्योंकि जो भी लोग आ रहे हैं वो कोविड नाइन्टीन के प्रोटोकॉल का पालन कर रहे हैं, नियमों का पालन कर रहे हैं, 48 घंटे पहले का पीसीआर रिपोर्ट लेकर आ रहे हैं, तो इसलिए इसमें किसी तरह की परेशानी वाली कोई बात नहीं है। इसके अलावा प्रधानमंत्री जो सर्बिया की हैं एना बर्नाबिक, उन्होंने कहा है कि मीडिया गलत खबरें ना फैलाए, अफवाह ना फैलाए कि किसी के आने से कोरोना वायरस फैलने का खतरा है या और चीज़ें हैं, तो उन्होंने हिदायत दी है कि गलत खबर मीडिया ना फैलाए। इसके अलावा जो सर्बिया की ट्रेवल इंडस्ट्री है, टूरिज्म इंडस्ट्री है, उन्होंने कहा है कि भारतीयों के आने से बहुत बड़ा फायदा हो रहा है, सर्बिया की अर्थव्यवस्था में फायदा हो रहा है, उनको फायदा हो रहा है, होटल इंडस्ट्री को फायदा हो रहा है और लोगों को फायदा हो रहा है, तो इस पर रोक लगाने की किसी तरह की कोई ज़रूरत नहीं है। हम ये बहाना बनाकर रोक नहीं लगा सकते कि किसी के हमारे देश में आने से कोरोना वायरस फैल जाएगा। हाँ, एक चीज़ हुई है सर्बिया में कि डेल्टा वेरिएंट आने के बाद लोगों को होटलों में ही रहने की हिदायत दी गई है, ज़्यादा बाहर टहलने घूमने के लिए मना किया गया है। पहले लोग काफ़ी, काफ़ी संख्या में लोग घूम रहे थे बाहर, कोई रोक टोक नहीं थी, कोई दिक्कत नहीं थी, लेकिन अब सर्बिया गवर्नमेंट की तरफ से लोगों को हिदायत दी गई है कि लोग होटलों में रहें तो ज़्यादा बेहतर है। डेल्टा वेरिएंट के बाद यह फैसला लिया गया है। तो बहरहाल सर्बिया के राष्ट्रपति ने, सर्बिया के प्रधानमंत्री ने इस पर बयान दे दिया है, जिसके बाद ये दोस्तों क्लियर हो जाता है कि सर्बिया में कोई दिक्कत अभी आने वाले दिनों में नहीं आने वाली है। सर्बिया बहुत ही बेहतरीन देश है। आपको इंडिया से सर्बिया जाने के लिए किसी तरह की वीज़ा की कोई ज़रूरत नहीं है, क्योंकि सर्बिया में वीज़ा ऑन अराइवल है, यानी आप इंडिया से जब सर्बिया के एयरपोर्ट पे उतरेंगे, वहां आपकी फ़्लाइट लैंड करेगी, वहीं पर एयरपोर्ट पर आपको वीज़ा प्रोवाइड कर दिया जाएगा। इंडिया से कई सारे फ्लाइट जा रही हैं, कतर एयरवेज की फ़्लाइट जा रही है, लुफ्थांसा की फ्लाइट जा रही है, टर्किश एयरलाइंस जा रही है। इसके अलावा स्पाइस जेट ने भी चार्टर फ्लाइट दिल्ली से शुरुआत की है। इंडिगो ने भी जुलाई में ही सर्बिया के लिए फ्लाइट की शुरुआत करती है, जो इस्तांबुल होकर जाती है। तो कई सारे फ्लाइटें इस समय सर्बिया जा रही हैं। तो सर्बिया आप जा सकते हैं, सर्बिया से सऊदी अरब आप जा सकते हैं, वाया सर्बिया होकर सऊदी अरब आप जा सकते हैं। बहरहाल दोस्तों, आगे और कोई अपडेट होगी इंडिया सऊदी फ्लाइट को लेकर या इसके अलावा India Oman, India Dubai flight को लेकर तो आपको बताई जाएगी, या क्या कुछ नए नियम हैं वैक्सीनेटेड को लेकर, क्या कुछ नए नियम है, क्वारंटीन को लेकर क्या कुछ नए नियम है, और इसके अलावा अहम जानकारी होगी जो आपके काम की होगी, आपकी ज़रूरत की होगी तो आपको ज़रूर बताई जाएगी। इसके लिए दोस्तों आप चैनल को सब्सक्राइब कर लें। मिलेंगे दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में, तब तक अपना ख्याल रखिए। अलविदा।